Hello guys, welcome back to knowledge iq science. आज की इस वीडियो में बात करेंगे SSC CHSL result date के बारे में। जैसे कि आपको पता है, इसका एग्ज़ाम 2023 में हुआ था और नोटिफिकेशन 2022 में हुआ था। तो इसका रिजल्ट कब आएगा और एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी रहेगी, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले ये आपको पता है, आज के दिन 13 अप्रैल आज है और आज के दिन ही जो एज से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इसके लिए Twitter कैंपेन होगा, जिसमें जितने भी टीचर हैं, स्टूडेंट हैं, सभी इस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट करेंगे। थोड़ा बहुत मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जो पहले नोटिफिकेशन आता था, जितने भी SSC, CHSL या सीजीएल के एग्ज़ाम होते थे, उनका एज 1 जनवरी को काउंट होता था। लेकिन इस बार जो सीजीएल 2023 का नोटिफिकेशन आया था, उसका 1 अगस्त से काउंट कर रहे हैं। आपको पता है 8 महीने का इसमें ज़्यादा गैप हो गया है और इससे जिस स्टूडेंट की एज अभी कंप्लीट होने वाली थी 27 साल, 28 साल, ठीक है, और उनका 2-3 महीने अभी बचा था, तो वो स्टूडेंट इस एग्ज़ाम में अपियर ही नहीं हो पाएंगे, यानी कि फॉर्म को फिल ही नहीं हो पाएंगे, क्योंकि अगर ये 8 महीने मिलता तो उनकी एज थोड़ी कम रहती, फॉर्म को फिल कर पाते। तो ये बहुत से स्टूडेंट के साथ प्रॉब्लम आ रही है और हर बार चाहे वो 15 हो, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 तक 1 जनवरी को ही काउंट कर रहे थे। इस बार इन्होंने चेंज किया है, तो इसे रिलेटेड हम एक कैंपेन करेंगे और ये हैशटैग रहेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे, और इसमें आप ज़रूर पार्टिसिपेट करना। पिछली बार भी कैंपेन हुआ था, एसएससी तक बात पहुँच गई है, लेकिन एक्शन नहीं लिया उन्होंने। इस बार हम कोशिश करेंगे कि इससे रिलेटेड ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, क्योंकि ये सभी के साथ है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता रहता है, तो सभी को एक साथ मिलके इसमें कैंपेन में पार्टिसिपेट करना चाहिए। आप कमेंट में ज़रूर बताना मुझे, आप करोगे या नहीं। सो, जैसा कि आपको पता है, SSC CHSL TIER 1 का एग्ज़ाम 2022 का ये आपका 9 मार्च से 21 मार्च तक कंडक्ट किया गया था। 4 शिफ्ट एक दिन में कंडक्ट हो रही थी, तो काफ़ी लंबे टाइम तक एग्ज़ाम चला था ये। और इसके बाद आपकी जो आंसर की है वो मार्च के लास्ट डेट को आई थी, 31 मार्च को इसकी आंसर की आ गई थी, ठीक है। 31 मार्च से आप तीन मार्च तीन अप्रैल तक अपनी आंसर की देख, देख सकते थे और जो भी रॉन्ग क्वेश्चन था आप उसमें रिस्पॉन्स करके उसे एसएससी को बता भी तक सकते थे। तो अभी क्या हुआ, आपको पता है आज है आपका 13 अप्रैल है और एग्ज़ाम के हुए हुए देख सकते हो 9 से स्टार्ट हुआ था 21 अप्रैल तक, तो लगभग अभी आपका 23 दिन हो गया है। सो, अब बात करते हैं SSC CHSL जो एग्ज़ाम हुआ था 2023 में, इसका जो रिज़ल्ट है टीयर वन का, वो कब तक आ जाएगा। देखिए, इस महीने तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। नेक्स्ट जो मंथ है, यानी कि मई का मंथ है, उसमें आपको लगभग ये पंद्रह मई से पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा। 10 से 15 मई के बीच में आपका रिजल्ट आ जाएगा, इससे पहले भी आ सकता है। और इसके बाद आपको पता है टीयर वन हो गया है, इसके बाद आपका टीयर टू होगा जिसमें आपके चार सब्जेक्ट आएंगे, पता ही है आपको। और इसके बाद आपका इसमें ही कंप्यूटर का होगा, यानी कि सीपीटी का भी टेस्ट होगा। और सीपीटी का टेस्ट ये इकट्ठा होगा आपका दो घंटे पंद्रह मिनट का, और इसके बाद एक घंटे का गैप मिलेगा, फिर टाइपिंग का भी उसी दिन टेस्ट हो जाएगा। ठीक है, टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो बना दिया है मैंने, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप चेक कर लेना उसे। ठीक है, कोई भी डाउट है पूछ लेना। लगभग सारी चीज़ें उसमें कवर की गई हैं, क्योंकि SSC CGL 2023 में जैसा टाइपिंग का फॉर्मेट था, सॉफ्टवेयर का फॉर्मेट था, वो सारी चीज़ें मैंने बताई है। बस इसमें आपको पता है पैंतीस वर्ड पर मिनट की टाइपिंग की स्पीड चाहिए इंग्लिश की, और हिंदी की तीस वर्ड पर मिनट चाहिए। बाकी मैंने डिटेल बताया तो वहाँ पे देख सकते हो। अब कट ऑफ की बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। देखिए, इसे मैंने डिटेल में बताया है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें कंसिडर करनी पड़ती है। टोटल अटेंडेंस कितनी थी, फॉर्म फिलअप कितने हुए, अभी SSC CGL का टीयर टू का एग्ज़ाम हुआ है तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट दोबारा सीएचएसएल का एग्ज़ाम दिए हैं। ठीक है, तो ये बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिसे हमें कंसिडर करना पड़ता है कट ऑफ को बताने के लिए। तो मैं आपको इसमें थोड़ा बहुत कट ऑफ का आइडिया दे, दे देता हूँ। अगर आपके रो स्कोर में बता रहा हूँ, अगर 125 हैं जनरल के तो आप सेफ की कैटेगरी में आओगे। अगर डिपेंड करेगा आपका पेपर कैसा है, इजी मॉडरेट हार्ड, तो उसी के हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होता है। 125 से 130 है तो आप बिल्कुल सेफ हो मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि इसके बाद आपके मार्क्स भी बढ़ेंगे। ठीक है, इसके बाद ओबीसी का लगभग इतना ही जाता है, ईडब्ल्यूएस का 10 नंबर कम जाता है, इसका थोड़ा बहुत अब कम जाता है। 105 के आसपास एससी का और 95 के आसपास एसटी का। रो स्कोर मैंने बता दिया आपको। ठीक है, तो अगर आपके 130 नंबर हैं तो आप बिल्कुल सेफ कैटेगरी में हो रो स्कोर के बेस पे। ठीक है, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर देना, थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। ठीक है, कोई भी डाउट है कमेंट में पूछ लेना। Thank you guys.